हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. तो यहाँ पे Republic Day के दिन तकरीबन 119 लोगों के नाम को अनाउंस कर दिया गया है Padma Awards के लिए, जिसमें कि Padma Bhushan, Padma Vibhushan और Padma Shri अवार्ड शामिल है। हम हर साल सुनते आए हैं कि इतने लोगों को Padma Awards मिला, लेकिन क्या एक्चुअली में हमें पता है कि Padma Awards क्या होता है? आज के इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि क्या है Padma Awards, किन लोगों को दिया जाता है, किस काम के लिए दिया जाता है, कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है, इन सब के बारे में। पद्म अवार्ड को समझने से पहले जो देश का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है भारत रत्न, उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। भारत रत्न ह्यूमन इंडेवियर के लिए किसी भी फील्ड के ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जिसने कि अपने फील्ड में बहुत ही बेहतरीन काम किया है। ये पद्म अवार्ड से बिल्कुल अलग होता है। इसके लिए रिकमेंडेशन प्राइम मिनिस्टर के द्वारा दिया जाता है प्रेसिडेंट के सामने। ध्यान रहे, कोई भी फॉर्मल रिकमेंडेशन इसके लिए ज़रूरी नहीं है। एक साल में मैक्सिमम तीन लोगों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है। अगर बात करें कि अब तक भारत में कितने लोगों को मिल चुका है, तो तकरीबन 45 लोगों को 45 लोगों को भारत रत्न से नवाजा जा चुका है। तो अब यहाँ पे बात करते हैं Padma Awards के बारे में। तीन कैटेगरी में होते हैं ये, Padma Vibhushan, Padma Bhushan और Padma Shri. ये तीन अलग-अलग अवार्ड हैं, सरकार के द्वारा दिया जाता है। अलग-अलग फील्ड के अलग-अलग कामों में जिन लोगों ने अचीवमेंट किया है, कुछ अचीव किया है, उन लोगों को नवाजा जाता है। और इसका जो मेन एलिमेंट है कि किस आधार पर, तो यहाँ पे पब्लिक सर्विस, लोक सेवा, एक जो है भावना एलिमेंट वो होना चाहिए। पद्म अवार्ड सबसे पहले 1954 में जो है इसके लिए, अ, शुरुआत हुआ था इसका। उसके बाद से हर साल ये दिया जाता है। Republic Day के दिन अनाउंस किया जाता है कि किसको किसको मिलेगा। सिर्फ चार बार ऐसा है जबकि पद्म अवार्ड्स किसी को भी नहीं मिला है, कुछ कुछ रीजंस की वजह से, जिसमें कि 1978, 1979, 1993 और 1997 है। Padma Awards के लिए जो राज्य सरकार है, यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन है, सेंट्रल मिनिस्ट्रीज़ है, अलग-अलग डिपार्टमेंट है, वो सभी अपना रिकमेंडेशन दे सकते हैं। किसको दे सकते हैं, तो यहाँ पे अवार्ड के लिए एक कमेटी को बैठाया जाता है, जिस कमेटी को हेड किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा हर साल। तो वहाँ पे अलग-अलग जो राज्य सरकार हैं वो सब जो है अपना रिकमेंडेशन दे सकते हैं कि किन लोगों को Padma Bhushan, Padma Vibhushan और Padma Shri अवार्ड दिया जा सकता है। अब अगर बात करें कि पद्म अवार्ड के लिए किस किस फील्ड के लोगों को चुना जाता है, तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इतने सारे फील्ड हैं जहां से लोगों को चुना जाता है। फॉर एग्जांपल, आर्ट के फील्ड से मान लीजिए सिनेमा के लिए अवार्ड मिलता है, फोटोग्राफी के लिए मिलता है, पेंटिंग के लिए मिलता है, सोशल वर्क के फील्ड से चैरिटेबल सर्विस के लिए मिलता है, कंट्रीब्यूशन इन कम्युनिटी के लिए मिलता है, पब्लिक अफेयर्स के फील्ड से लॉ के लिए, पॉलिटिक्स के लिए, साइंस एंड इंजीनियरिंग के भी फील्ड से मिलता है, ट्रेड एंड इंडस्ट्री के फील्ड से मिलता है। उसके अलावा यहाँ पे मान लीजिए कि ह्यूमन राइट्स को कोई प्रोटेक्ट करता है, अगर कोई ऐसा एक्टिविस्ट होता है, तो उन लोगों को भी जो है पद्म अवार्ड से नवाजा जाता है।
अब यहाँ पे कहा जाता है कि जितने भी लोग हैं वो सभी Padma Awards के लिए एलिजिबल हैं, irrespective of their gender, position and occupation. लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे डॉक्टर, साइंटिस्ट और गवर्नमेंट सर्वेंट जो कि पीएसयूज़ में काम करते हैं वो लोग पद्म अवार्ड के लिए एलिजिबल नहीं हैं, उन्हें ये अवार्ड से नवाजा नहीं जा सकता है। इस साल की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 119 लोगों को पद्म अवार्ड से नवाजा गया था, जिसमें कि सात जो हैं उन्हें Padma Vibhushan, दस लोगों को Padma Bhushan और एक सौ दो लोगों को Padma Shri से नवाजा गया है। तो आइए जानते हैं कि आखिर ये जो तीनों अवार्ड हैं ये क्या है और इसमें क्या-क्या डिफरेंस है। दोस्तों यहाँ पे Padma Vibhushan, Padma Bhushan और Padma Shri में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। Padma Vibhushan के बारे में अगर बताऊं तो ये देश का सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। भारत रत्न के बाद ये आता है। अलग-अलग फील्ड के ऐसे लोगों को दिया जाता है जिसने कि कुछ बहुत अच्छा काम किया है, जिसमें कि गवर्नमेंट सर्वेंट के द्वारा किया गया काम भी शामिल है। अब दोस्तों अगर बात करें Padma Bhushan के बारे में तो ये देश का तीसरा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। भारत रत्न और Padma Vibhushan के बाद इसका नंबर आता है। ऐसे लोगों को दिया जाता है जिनके काम को लोग पहचाने, उनके काम को एक पहचान देने के लिए Padma Bhushan जो अवार्ड है वो दिया जाता है। अगर बात करें Padma Shri की तो Padma Shri देश का चौथा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। भारत रत्न, Padma Vibhushan और Padma Bhushan के बाद इसका नंबर आता है। अलग-अलग फील्ड के लोगों को दिया जाता है जिसमें कि गवर्नमेंट सर्वेंट के द्वारा किया गया काम भी शामिल है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में पद्म अवार्ड के बारे में इतना ही था। I hope आपको इससे कुछ नई जानकारी मिली होगी। अपना समय देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।